नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका HN ADHYAYAN में। साथियों, जैसा कि हम सबको मालूम है कि विद इन वन वीक आपका यूजीसी नेट का जो एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन है वो आने वाला है। अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिलने वाला है और अप्रैल एग्ज़ाम भी आपका एग्ज़ाम का डेट भी आपको पता है, दस जून से छब्बीस जून के बीच में आपका net ugc net का एग्ज़ाम होना है। साथियों, अभी हमारे पास लगभग साठ से सत्तर दिनों का समय है और इसमें हम सबको अगर UGC paper, UGC NET paper first जो है, जो सबके लिए कॉमन होता है, इस पे अगर हम लोग टू द पॉइंट पढ़ें या फिर जो पीवाईक्यू के बेसिस पे अगर हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करें तो हम लोग की जो इफ़िशियंसी होगी प्लस नंबर गेन की जो कैपेसिटी होगी वो इसमें हम लोग को इसकी प्रोबेबिलिटी जो होगी वो ज़्यादा होगी। तो आज मैं आपके साथ net paper first का सिलेबस डिस्कस करने आया हूँ और इसमें जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं उस पर आपको ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि समय कम है और कम समय में आपको ज़्यादा इफ़िशियंसी के साथ पढ़ना प्लस नॉलेज गेन करने की आपको हैबिट डालनी होगी इन साठ से सत्तर दिनों के अंदर। तो सबसे पहले हम लोग पेपर फर्स्ट में जो आपको पता है कि इसमें यूनिट दस यूनिट होते हैं और दस यूनिट में पेपर फर्स्ट का जो पहला यूनिट है वो टीचिंग एप्टीट्यूड है। टीचिंग एप्टीट्यूड में कुछ मॉडल्स हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। मॉडल्स पे अगर आप कमांड बना लेंगे तो इससे आपको दो से तीन क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन हर एक यूनिट से आपको देखने को मिलेंगे। कभी-कभी किसी एग्जाम में ये ऊपर नीचे होते रहते हैं, मतलब कि टीचिंग एप्टीट्यूड हो सकता है छः से सात क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए, रिसर्च एप्टीट्यूड से दो क्वेश्चन देखने को मिल जाए। तो आपको ये थोड़ा सा कॉम्बिनेशन इसका देखने को मिलेगा, ऊपर नीचे थोड़ा सा होता रहेगा, लेकिन जो प्रोबेबिलिटी है वो हर एक यूनिट से पाँच क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो टीचिंग एप्टीट्यूड में कुछ इंपॉर्टेंट है और बाकी सिलेबस आपको जो है वो देखना ही पड़ेगा, लेकिन जो इसमें कुछ मॉडल्स हैं वो इंपॉर्टेंट हैं। तो इसमें आपको सबसे पहले जो होगा method of teaching in institution of higher learning, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस टीचिंग एप्टीट्यूड के टॉपिक में। Teacher centred versus learner centred method, ये जो टॉपिक है ये आपको लगभग हर एक साल पीवाईक्यू जो हर एक पैटर्न पे हर एक शिफ्ट में एग्जाम होते हैं यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस टॉपिक में। और ऑफलाइन वर्सेस ऑनलाइन मेथड, इधर दो हज़ार बीस के बाद इधर आपको क्वेश्चन ये वाला देखने को इधर से मिलेंगे। स्वयं प्रभा, कोविड के बाद से जो इतने भी एग्जाम हुए आपको हर साल इसमें से यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। Then हम आते हैं सेकंड यूनिट में जो हमारा रिसर्च एप्टीट्यूड है। रिसर्च एप्टीट्यूड में जो रिसर्च के टाइप्स हैं यहाँ से आपको क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिलेंगे। जैसे इथेनोग्राफिक करके एक इसका टॉपिक है, वो लगभग क्वेश्चन आप पीवाईक्यू देखेंगे तो उसमें इथेनोग्राफिक करके आपको हर बार एक क्वेश्चन देखने का। एक स्टेप्स ऑफ रिसर्च, यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। और application of ICT in research, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर आपको कमांड बनाना पड़ेगा। क्वालिटेटिव रिसर्च, क्वांटिटेटिव मेथड, जो क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव मेथड है, यहाँ से भी आपको हर एक साल क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। थर्ड यूनिट जो है कंप्रीहेंशन, एक छोटा सा टॉपिक है। अगर आपको यहाँ से थोड़ा सा कमांड, अगर आप दस कंप्रीहेंशन प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप यहाँ से क्वेश्चन, जो क्वेश्चन यहाँ पे मार्क्स हैं ये आप फ्री आपको मार्क्स मिल जाएंगे।
तो यहाँ पे इसका भी 10 मार्क्स का क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे। देन हम आते हैं फोर्थ यूनिट में, जो कि एक कम्युनिकेशन है। कम्युनिकेशन में types of communication, characteristics of communication, effective communication में जो वर्बल एंड नॉन वर्बल आपको है, यहाँ से ये इंपॉर्टेंट है। मास मीडिया एंड सोसाइटी, ये 2019 के पैटर्न में आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल रहे थे। इधर बैरियर्स टू इफेक्टिव कम्युनिकेशन, यहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं। नाउ हम आते हैं यूनिट फिफ्थ में, मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे कि जिनको मैथ्स से रीजनिंग से थोड़ा सा डर लग रहा होगा, बट और स्टूडेंट्स जिनको मैथ्स रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड में थोड़ा सा कमांड होगा। तो इसके लिए आप सिंपल सा बस ये रखिए, जो जो आपको मैथ्स रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड में यहाँ पे टॉपिक दिए हैं, सबसे पहले आप जो जो टॉपिक हैं उन उस वहाँ से उसका हर एक फार्मूला आपको याद होना चाहिए, क्योंकि जो आप इसमें से 5 क्वेश्चन देखेंगे मैथ्स में, वो अगर आपको फार्मूला याद होगा तो निश्चित तौर पर आप 2 क्वेश्चन तो अटेम्प्ट कर लेंगे, अगर फार्मूला आपको याद होगा तो। बाकी आप अगर प्रैक्टिस करेंगे तो अच्छा हो जाएगा। पी वाई की क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप 3 से 4 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। मैथमेटिक्स में आपको प्रॉफिट लॉस, कंपाउंड इंटरेस्ट और नंबर सिस्टम, ये 3 चैप्टर आपको जरूर पढ़ के जाना है। यहाँ से आपको क्वेश्चन हर साल देखने को मिलेंगे। उसके बाद एक सीक्वेंस सीरीज जो होगा रीजनिंग में क्वेश्चन होता है, वहाँ से भी एक क्वेश्चन आते हैं। पी वाई के बेसिस पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग यूनिट सेकंड लॉजिकल रीजनिंग। ये एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और कई स्टूडेंट्स को थोड़ा सा ये टफ लगता है। तो ग्रेजुएशन में लोग फिलोसफी पढ़ते हैं लोग सब्जेक्ट, वहाँ का टॉपिक होता है लॉजिकल रीजनिंग, लेकिन एक थोड़ा सा आ, कुछ लोगों के लिए मज़ेदार भी होता होगा जिसको थोड़ा इसमें इंटरेस्ट होगा। इसमें भी आपको कुछ चुनिंदे टॉपिक पढ़ के जाना है। जैसे इसमें कुछ चीज़ें याद करने वाली होती हैं, जैसे आपको प्रमाण, प्रत्यक्ष, perception, inference, comparison, non apprehension, ये सब अगर आप टॉपिक इसको थोड़ा सा पढ़ लेंगे तो आप यहाँ से एक क्वेश्चन कर लेंगे। लेकिन जो लॉजिकल रीजनिंग से हर एक बार एक क्वेश्चन आपको दिखेगा वो है स्क्वायर ऑफ अपोजिशन। यहाँ से आपको क्वेश्चन लगभग हर साल देखने को मिलेंगे। ऑफ इसमें कुछ टाइप्स ऑफ फैलेसी हैं, फॉर्मल फैलेसी, इनफॉर्मल फैलेसी, यहाँ से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आते हैं हम यूनिट सेवन्थ डेटा इंटरप्रिटेशन। लगभग नेट का एक थोड़ा सा हम लोग कह सकते हैं कि जो डराने का तरीका है, आपको पेपर फर्स्ट में सबसे पहला जो क्वेश्चन आपको मिलेगा डीआई का ही क्वेश्चन मिलता है। डीआई का क्वेश्चन देखते ही लड़के डर जाते हैं, क्योंकि इसमें आपको बार ग्राफ, टेबल चार्ट, जैसे ही लड़के इसको देखते हैं लड़कों की हालत ख़राब हो जाती है। बट आपको यहाँ से डरने की ज़रूरत नहीं है। इंटरप्रिटेशन में आपको क्या काम करना है, क्वेश्चन को एक बार पढ़ लीजिए। क्वेश्चन अगर आपको समझ में आ जा रहा है तो क्वेश्चन को देखिए, सॉल्व कर लीजिए। अगर आपको क्वेश्चन में थोड़ा सा भी दिक्कत लग रहा है कि क्वेश्चन अभी मेरे से नहीं हो पा रहा है, समझ में आ रहा है, तुरंत आप इसको स्किप करके आगे बढ़ जाइए। नेक्स्ट में जब आपको टाइम मिले तो आप इसको जरूर सॉल्व करने की कोशिश करिए। नेक्स्ट आता है information and communication technology, ICT। ICT में तीन टॉपिक मैं बताऊंगा जो आपको पढ़ के जाना है। फर्स्ट टॉपिक जो है कुछ फुल फॉर्म्स होते हैं जो पीवाईक्यू आप देख सकते हैं, वहाँ से उसको लर्न कर लीजिए। नेक्स्ट आईसीटी एंड गवर्नेंस, और उसके बाद रैम रोम, ये थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। और कुछ एक एडिशन सम एडिशन करके क्वेश्चन आता है, वो आप देख लीजिएगा क्योंकि पिछले साल से वो क्वेश्चन थोड़ा सा आ रहा है। आते हैं हम people development and environment, unit nine का ये टॉपिक है। यहाँ से क्वेश्चन आपको, यहाँ से करंट अफेयर से क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल जाते हैं। जो लगभग हम लोग बोलते हैं कि करंट अफेयर्स जो क्वेश्चन, वो इस टॉपिक से मोस्ट प्रोबेबली चांसेस रहते हैं कि इस टॉपिक से आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। इंपॉर्टेंट इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो एक्ट हैं वो आपको याद करने पड़े, Montreal protocol, Kyoto protocol, Rio summit, convention on biodiversity, national action plan, ये सब आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक है, देख के जाना है। नेचुरल और energy renewable resources, non renewable resources, ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आप बेसिक क्लियर है तो आप ये टॉपिक इजीली कर सकते हैं। आते हैं हम लोग लास्ट टॉपिक जो हायर एजुकेशन सिस्टम है। यहाँ से भी क्वेश्चन थोड़ा सा आसान देखने को मिलते हैं अगर आप इस टॉपिक को एक बार रीड कर लिए होंगे तो। हायर एजुकेशन एक ऐसा टॉपिक है पूरे इसमें से अगर आप इसको केवल रीड कर लें तो आप इसको क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। उसका कारण है कि ये एज अ हिस्ट्री जैसा काम करता है। इसमें से आपको यूनिवर्सिटी के बारे में थोड़ा सा, अब इसमें से आजकल ये भी थोड़ा सा न्यू एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड क्वेश्चन आने लगे हैं। न्यू एजुकेशन पॉलिसी का मैं एक नोट्स बनाया हूँ जो सात से आठ पेज में है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर अपने सेंड कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल पे अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए। मैं अगर आप लोग कहेंगे तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी का जो नोट्स है मेरा, मैं आपको सेंड कर दूंगा। आप उसको पढ़ के जाइए, क्वेश्चन बिल्कुल फंस जाएगा। तो ये रहे आज के दस topic UGC NET paper first के। इसमें आपको मैं जो बेसिकली फोकस करना चाह रहा था कि इसमें आपको टू द पॉइंट पढ़ना है। इसमें अगर आपको, अगर आप पढ़ने बैठेंगे तो ये तीन महीने तक ये कवर होने में लगेगा, तो आपके पास साठ से सत्तर दिनों समय है। तो आप लोग पी वाई क्यू और टू द पॉइंट कुछ इस पर टॉपिक इसको पढ़िए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, नंबर आपको देखने को अच्छे मिलेंगे। चैनल पे बने रहिए, धन्यवाद।